एक बहुत पुरानी कहावत है दोस्तों कि सुबह उटके सबसे पहले एक जिन्दा फ्रोग यानि कि एक जिन्दा मैंड़क खाना चाहिए बेसक ये सुनने में थोड़ा अजीब लगे दोस्तों लेकिन इसका मेनिंग बहुत ज्यादा डीप है यानि कि आपको अपने most challenging टास्क के लिए हमेशा ready रहना चाहिए अपने हर दिन को इस तरह से organize करना सीखें कि आप अपने muscle से muscle टास्क भी efficient और effective तरीके से पूरा कर पाई और यही इस बुक का goal है दोस्तों ये बुक आपको सीखाती है कि अपने most important और least important काम के बीच आप कैसे balance create कर सकते हैं Eat That Frog एक life changing बुक है दोस्तों हर वो इनसान जिसे आज का काम टालने की habit है ये बुक उसके बड़े काम की है ये बुक आपको टाल मटोल की आदत को दूर करके self discipline सिखाती है अगर आपके पास कहीं सारे टास्क हैं तो सबसे challenging और most difficult टास्क से सुरू कीजी आपके ideas जब तक action नहीं बन पाएंगे किसी काम के नहीं है इसलिए जो भी करना है अभी केजिए तो दोस्तों अगर आप भी अपनी सभी कामों को on time करना चाहते हैं वो भी effectively और efficient दोनों तरीके से तो इस वीडियो समरे को आप सभी last तक देखिए क्योंकि इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ ऐसी tips share कर रहे हैं जिनसे आप अपनी टाल मटोल की habit को बदल सकते हैं उसको change कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से subscribe कीजिए and bell icon को दबा दीजिए ताके आपको आने वाले new videos की notification सबसे पहले मिल सके नमस्ते दोस्तों आप सभी का एक बार फीज से स्वागत है self help book channel पर और आज किस वीडियो में हम आपके साथ share करने वाले हैं Eat That Frog book की summary के बारे में जिसके author हैं दोस्तों Brian Tracy जो कि Canadian American motivational speaker और एक self development author हैं दोस्तों और उन्होंने अब तक 70 से भी ज़्यादा books लिखी हैं और उनकी books को 12 से अधिक भाशाओं के अंदर translate किया गया है और आज हम उनी की best selling book Eat That Frog से कुछ lessons आप लोगों के साथ share करने वाली हैं तो चलिए दोस्तों बात करते हैं Eat That Frog book के introduction के बारे में Life के अंदर successful बलने का बस यह secret है दोस्तों कि जो भी करना है उससे आज और अभी कीजिए इस book में आपको 21 ऐसी strategy बताई गई है जिन पर चल करके आप अपनी life के अंदर successful बन सकते हैं और ऐसा उथर का मानना है ऐसी बहुत से studies की गई हैं दोस्तों जिन से पता चलता है कि successful लोगों को immediate action लेने की आदत होती है और उनकी इसी आदत की जैसे वो सफलता के उस सिकर पर पहुंचे हैं बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो meetings पर meeting करते हैं brilliant बड़े-बड़े plans बनाते हैं दोस्तों फिर भी उनका task पूरा नहीं हो पाता इसलिए अगर आप भी productive बनना चाहते हैं तो आपको productive बनने की habit भी डालने होगी काम को delay नय करने की आदत, priorities set करना और अपने most important task को tackle करने के लिए आपको expertise की जरूरत है जब आप multiple time ये चीज़े करेंगे तो automatic ही आपकी ये सभी habits बन जाएंगी और जब आपको important task complete करते हैं तो आपकी body में endorphin नाम का एक chemical release होता है दोस्तों जो आपके अंदर काम करने का नसा पैदा करता है अब भलाई से बहतर क्या हो सकता है कि आपके अंदर एक addiction पैदा हो जाए जो आपका अपने unfinished task को पूरा करने पर मजबूर कर दे फिर ये आपके लेक easy habit बन जाएगी और सबसे बड़ी बात है दोस्तों success के लिए जो 3D है ना वो है decision, discipline और determination decision किसी काम को करने का और दूसरा है दोस्तों discipline जिससे काम को इंजाम दिया जा सकता है और 3rd है determination कि जब तक आप अपने उस काम को पूरा नय कर लें आपको उसे छोड़ना नहीं है और finally अगर आपको सच में एक successful इंसान बनना है तो खुद को ऐसे ही visualize कीजिए जब आप टाल मटोल की आदत से छुटकारा पाल लेंगे और अपनी टास्क को जल्दी जल्दी पूरे करने की habit डाल लेंगे तो समझ जाओ कि अब आप success के road पर भागने लगे हैं दोस्तों तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हमारे lesson number 1 के बारे में जो है set the table एक low end यानि कि एक सेर को सिकार करने से पहले क्या step लेना पड़ता हैं दोस्तों जी हां दोस्तों आपने सही गैस किया हो है सबसे पहले अपने पर यानि कि सिकार को चूज करना इसी तरह से आपको भी अपने target को पहले से ही clear करना पड़ेगा दोस्तों और फिर बिना रुके अपना काम start कर दे गोल की clarity ही नहीं इससे कैसे करना है इस बात की भी clarity हमें रखनी पड़ेगी अगर आपको short time है यानि कि कम समय के अंद अपनी productivity को बढ़ाना है तो आप इन 7 steps का use कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले step है दोस्तों decide करना कि आपको क्या चाहिए जरा सोचे उस सेर के बारे में दोस्तों उसके लिए इससे बुरा क्या होगा कि वो एक गलत सिकार के पीछे भाग रहा है और दूसरा step है दोस्तों कि जो आपने सोचा है उससे लिख लेना अपनी goals को paper पर लिखने से आप motivate होते हैं आपको उसे clearly और perfectly पूरा करने की energy मिलती है दोस्तों वो third step है दोस्तों कि deadline को decide करना जैसे कि एक सेर अपना सिकार करने में इतना successful कैसे हो जाता है क्योंकि वो इसमें देरी नहीं लगाता वो अपने सिकार का उसी वक्त सिकार करता है जब वो उसके बारे में सोच रहा होता है दोस्तों और fourth step है दोस्तों एक list बना लेना कि आपको अपने goal achieve करने के लिए कौन-कौन से steps लेने पड़ेंगे और fifth step है दोस्तों इस list को organize करना ताकि ये सिर्फ एक list न रहा करके एक plan बन जाए priorities over sequence के हिसाब से आप इस list को organize कर सकते हैं दोस्तों और ये करना ज़रूरी इसलिए है ताकि आप अपने task को छोटे-छोटे individual assignments में divide कर सके जो easily accomplished हो जाए वो six step है दोस्तों जो भी action लेना है अभी immediately ले लो कल का wait मत करो जो करना है अभी इसी वक्त करो वो seven step है दोस्तों हर रोज ऐसा कुछ न कुछ करो जो आपको अपने goals के तरफ ले जाता हो फिर सहया आप किसी नई language ये कुछ words ही याद क्यों न करें या फिर रोज कुछ न कुछ ऐसा पड़े जो आपकी life में value एड करता हो और आपको अपनी goals के करीब ले करके आता हो दोस्तों matter बस ये है दोस्तों कि एक बार अगर आपने start किया तो फिर आपको रुकना नहीं है आपकी progress छोटी ही सही पर है तो सही तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं अगर किसी को एक elephant खाना है तो इसका सबसे easy तरीका क्या है जाईसी बात है दोस्तों इसको छोटे छोटे पीसों में काट देना सेम चीज यहीं पर goals के साथ भी है दोस्तों ये टाल मटोल से बचने का एक बड़ा efficient तरीका है क्योंकि जब आपका goal छोटे छोटे टास्क में divide हो जाता है तो इन्हें पूरा करना ज़्यादा easy हो जाता है दोस्तों और इसके साथ ही आपको एक बड़िया प्लान बना करके चलना होगा कोई भी ऐसा वैसा प्लान नहीं चलेगा अब यहाँ पर हम आपको 6P formula बताते हैं दोस्तों जो आपकी सारी confusion दूर कर देगा यह कुछ ऐसे है दोस्तों प्रोपर फिदियर प्लानिंग प्रिवेंट्स पूर परफॉमेंस अपने next day के टास्क लिख लिए इससे आपकी productivity 25% बढ़ जाते है दोस्तों आपके list सब level होनी चाहिए monthly, weekly और daily day के हिसाब से इस list में से item transfer करके आपके आपको most productive day create कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको कोई project पूरा करना है तो first step है यह लिजिए कि वो सारे steps लिख लिजिए जो आपको अपना goal achieve करने में उठाने है और जब आप इन steps पर काम करोगे तो उनमें से जो भी steps पूरा हो जाए तो आप उन पर ठीक मार्क लगा सकते है जिससे आपको feel हो सके कि टास्क पर आपका पूरा control है दोस्तों तो अच्छे लिए दोस्तों बात करते हैं मारे next lesson के बारे में हर चीज के लिए 80-20 प्रिंसिपल का रूल एपलाई किजी दोस्तों imagine किजी दोस्तों कि आपको कुछ इंपोर्टन इमेल्स पढ़ने हैं और इसके साथ ही आपको शोपिंग के लिए सूपर मार्किट भी जाना है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे जाइस सी बात है दोस्तों इमेल्स पढ़ना जादा इंपोर्टन है आपके लिए और वैल्यूएबल भी और यही 80-20 प्रिंसिपल भी हमें बताता है कि जो भी आप करते हैं उसका 80% टास्क 20% वैल्यू देता है दोस्तों और 20% टास्क कुछ ऐसे होते हैं हमें 80% वैल्यू देते हैं इसलिए हमेशा इंपोर्टन टास्क से सुरू कीजिए जिनकी वैल्यू बाकि सभी टास्क के मुकाबले कहीं जाद हो अकसर लोगों की आदत होती है कि वो इंपोर्टन टास्क टालते रहते हैं और फाल्तू के कामों में बीजी रहते हैं और इसलिए कहीं बारों ने लगता है कि वो बीजी हैं कुछ काम कर रहे हैं जबकि असल में उस काम की रियल वैल्यू कुस्ट भी नहीं होती इसलिए याद रखे कि हमेशा इंपोर्टन टास्क पहले कीजिए खुद को मोटिवेट करने के लिए इमेजन कीजिए कि आप उन्हें फिनिस कर रहे हैं तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हमारे नेस्ट लेसन के बारे जो है कंसीडर दी कंसिक्वेंसिस सक्सेस्फुल लोग अपनी डिसिजन्स में टाइम फेक्टर को काफी इंपोर्टेंस देते हैं दोस्तों आफ्टर ओल एक ऐसी कंपनी जो 20 सालों तक अपनी सक्सेस मैंटेन कर सके उस कंपनी से कहीं बैटर है जो आज की डेट में प्रोफिट कमा रही है लेकिन अगले 5 सालों में गायब हो जाएगे एक क्रूसिल टास्क के ओटोमेटिकली लोग डरम पोटेंसल कंस्किक्वेंसिस हो सकते हैं दोस्तों अगर कुछ सोट रम सेक्रिफाइसिस किये जाएं तो क्या आप ये डील करने को त्यार हैं दोस्तों आपको हमेशा ऐसे टाक्स से स्टार्टिंग करनी चाहिए जिसके लार्जेस्ट पोटेंसल पोटिव या फिर नेगटिव कोंसिक्वेंसिस हो खुद को मोटिवेट रखने के लिए रिमाइंड कराते रहें कि इस टास्क का पोटिव इंपक्ट आपकी लाइफ में क्या होगा खुद को आप अपने माइंड के हाथों फूल यानि की मूर्ख ना बनने दे कि आपके पास टाइम नहीं है क्योंकि जैसा कि force efficiency का low है दोसों उसके हिसाब से आपके पास important काम करने के लिए हमेशा टाइम है ये studies और research में प्रूब हुआ है कि अगर आप last minute में जल्दी जल्दी काम समेटते हैं तो बेसक आप इससे finish कर लेंगे लेकिन ये भी फक्का है दोस्तों कि इसमें mistake भी बहुत सी होंगी जो आप ठीक नहीं कर पाएंगे इससे तो बैटर है दोस्तों कि पहले से ही आप अपना सारा काम organize कर ले ताकि फिर delay के लिए time बस सके तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे next lesson के बारे में जिसमें author हमें creative procrastination की practice करने के बारे में बताते हैं अगर आपको एक दिन में धेर सारे frogs खाने पड़े तो आप क्या करेंगे दोस्तों आप बोलेंगे कि सबसे पहले हम first वाला frog खाएंगे यही difference दोस्तों successful लोग और failures के बीच में हर कोई टाल मटोल करता है कि किस बात पर टाल मटोल करनी है आप वो चूज करें ना बोलना भी एक art है दोस्तों और आपको यह सीखना होगा हर वो चीज जो आपके काम की नहीं है जो आपको अपने गोल के तरफ नहीं ले जाती उसे ना बोल दे अपनी life से time consuming activities को cut down कर दे दोस्तों जैसे कि आप television देखने की बजाए उस time के अंदर कोई book पढ़ सकते हैं दोस्तों और आगे दोस्तों ओथर हमें ABCDE method continuously यूज करने के बारे में बताते हैं कि आपके पास खाने को धेर सारे frogs हैं ABCDE method जैसा की नाम से ही पता चलता है दोस्तों कि ए आपका सबसे important frog है दोस्तों और वो टास्क है जो आपको करना चाहिए लेकिन अगर आप नहीं भी करते तो life को ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा दूसरे सब्दों में कहें तो दोस्तों यह आपके लिए मस्त नहीं है और C ऐसा टास्क है दोस्तों जिसे करना ठीक रहेगा लेकिन इसे ना करने से आपकी life बिल्कुल भी effect नहीं होगी और D एक ऐसा टास्क है दोस्तों जो आप किसी strictness दिखानी पड़ेगी जिससे कि आप अपना टास्क immediately start कर दे और जब तक पूरा नहों तब तक ना रुके तो चली दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे नेस्ट लेसन के बारे में जिसमें ओतर हमें की result areas पर focus करने के बारे में बताते हैं जब कोई सेर किसी हिरन का सिकार क करता दोस्तों बलके अपने काम को simpler और easy task में वे divide करता है जैसे example के लिए सेर पहले उसके पैरों को घाल करेगा जिससे कि वो जमीन पर गिर जाएं फिर उसकी neck यानि कि उसकी गर्दन पर अपने दांत गाड़ेगा इसी तरह से आपको भी हर job को 5 या 7 result areas के अंदर divide करना दोस्तों यही आपकी job का most important output है जैसे कि किसी salesman के लिए new accounts बनाना अपने key result areas को master करना ही successful output की guarantee है दोस्तों और आगे दोस्तों ओथर हमें बताते हैं कि किसी भी काम को करने से पहले हमें उससे प्लान कर लेना चाहिए दोस्तों जैसे कि आप किसी meal को prepare करने से पहले सारी अफट बस सके सेम यही चीज working के साथ भी है दोस्तों अपने काम के starting से पहले ही हर चीज अरेंज कर लें यहां तक कि कुछ देर के लिए हर चीज फ्लोर पर रख करके अपनी desk को clean रखें आपका workplace enjoyable होना साहिए इसे जितना हो सके उतना comfortable बनाने की कोशिश कीजिए ताकि जब स्टेट बैठे फलोर पर अपने पैरों को flat रखें आपकी बैक चेर से दूर forward होनी चाहिए बेसक अभी आप त्यार नहीं है फिर भी सुरू कीजिए और अपना 80% जो पूरा कर लीजिए और फिर उसके अंदर आप बाद में correction कर सकते हैं अपने माइंड में फिर को आने ही नहीं दे दोस्तों और आगे दोस्तों ओथर हमें बताते हैं कि एक बार में एक oil barrel उठाएं एक बहुत पुरानी कहवत है दोस्तों एक जर्नी ओफ थावजेंट्स किलोमेटर्स बिगेंस विद इस सिंगल स्टेप यानि कि एक हजारों किलोमेटर की जर्नी भी पहले कदम से सुरू होती है दोस्तों काम को टालने से बचने के लिए आप उसे छोटे-छोटे स्टैप्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं यकीन मानिये गारंटी के साथ आपको सक्सेस मिलेगी कुल मिलाकर के सक्सेस को ऐसे समराइज कर सकते हैं यनि कि आपको तुरंत अपने काम को सु फलता में एक कदम आगे पहुंच जाएंगे दोस्तों और इसके बाद दोस्तों ओथर हमें अपनी स्किल्स को परेड़ करने के बारे में बताते हैं अगर आप अपनी लाइफ के अंदर सक्सेस्पुल होना चाहते हैं दोस्तों तो लर्निंग करना कभी न छूड़ें कुछ न हमेशा कोशिस करते रहे और लर्निंग को कभी न छोड़ें जिस टास्क में आप अच्छे हैं उससे आज ही सुरू किजिए इससे बड़िया मोटिवेशन और कुछ नहीं है दोस्तों अगर आप प्रोपर एफर्ट और टाइम लगाएंगे तो दुनिया में हर चीज सीखे जा सकती है तीन की स्टेप से दोस्तो जिने फोलो करके आप अपने फिल्ड के मास्टर बन सकते हैं सबसे पहला है दोस्तों जो भी आपकी फिल्ड है उसके बारे में ऐटलिस साट मिनट डेली पढ़ें उसके बाद उसे डिलेटिड जितने भी कोर्स याफिस सेमनास एवील आप ट्रैफिक जाम में भी कुछ न कुछ याद करेंगे दोस्तों जिससे आपकी पर्सनल ग्रोथ भी होगी। और आगे दोस्तों ओथर हमें अपने स्पेशल टैलेंट को लिवरेज करने के बारे में बताते हैं कि किसी भी सेल्समेन या फिर फार्मर की तरह हर एक इंसान को अपनी बैस्ट किल पता होती है और वो उसे ट्रेनिंग और नोलिज के जरिए नरिस्ट कर सकता है दोस्तों यान आपको करने में इंजोएबल लगती है और सबसे इंपोटेंट बात यह है दोस्तों जिस टास्क आपकी लाइफ में मोश्ट पोईटिव इंपैक्ट पड़ता है और उसके बात दोस्तों ओधर हमें अपनी की कॉंसेंट्रेशन पोईट्स के को आइडेंटिफाई करने के ब जूर कर लेजिए जैसे कि एक सेर पूरी तरह से अपने सिकार पर नजर गडाय रखता है आप भी अपने लिमिटिंग फैक्टर से छुटका रहा पाने के लिए अपनी सारी मेंटल एबलीटीज को लगा दीजिए आपके लिमिटिंग फैक्टर एटी परसेंट तो इंटरन किजिए कहीं ऐसा नहों कि आप किसी गलत चीज को अपनी लिमिटिंग फैक्टर समझ करके उसे सही करने के चकर में आप अपना टाइम और वनी दोनों वेस्ट कर दें और आगे दोस्तों ओथर हमें खुद पर प्रैसर बनाने के बारे में बताते हैं किसी मोटिवेशन का व किलने वाला ही नहीं है ठीक ऐसा है दोस्तों कि किसी बस का वेट करना जो कभी आएगी ही नहीं लीडर बनना है दोस्तों तो खुद पर ही प्रैसर डालिए आपकी सेलफ एस्टीम आपकी रेपूटेशन देर तक काम करने की हैबिट बनाईए खुद को गरो करने का चांस द मैक्सिमाइज करने के बारे में बताते हैं जैसे कि दोस्तों मसीन को फ्यूल की जरूरत होती है एच्छे से काम करने में आपको खाना पानी और रेस चाहिए एक। और अगर आप कुछ productive नहीं कर रहें तो सारी रात जागना बेकार है दोस्तों productive lifestyle के लिए रात में जल्दी सो जाएए और regular vacations लेते रहें healthy खाईए और अपने daily routine में fitness session के लिए भी जगा रखें ये बड़ा simple और easy लगेगा लेकिन यही चीज है जो आपके और आपके life goals के बीच में हैं और आगे दोस्तों author में खुद को external लेने के लिए motivate करने के बारें बताते हैं खुद के बारे में positive सोचिए और उसके बाद आप खुद के बारे में positive बोल सकते हैं जो कुछ आपके साथ होता है उसका positive meaning लिखा ले optimistic बने किसी भी external circumstances को अपने inner mood को effect ना करने दे I feel good और I can do everything जैसे sentences को आप repeat कर सकते हैं और जब तक आपको इस बात पर पूरा यकीन हो जाए आप हमेशा ऐसे ही करते रहे दोस्तों जो कि आपकी life के हर aspect को effect करेगा इसके लिए आपको हर situation में अच्छाया देखने की आदद को develop करना होगा हर failure में कोई ने कोई lesson देखी और हर परिसानी का solution देखी optimistic लोग हमेशा अपने goal के बारे में सोचते हैं और उसके बारे में बात करते रहते हैं उनके mind में यही चलता रहता है कि अब उन्हें next step क्या लेना है और उन अपने goal achieve करने के लिए अब क्या क्या करना चाहिए और आगे दोस्तों ओतन हमें technology के जाल से बाहर निकलने के बारे में बताते हैं डबल धारी तलवार की तरही दोस्तों टेकनलोजी आपकी दोस्त भी है और दुस्मन भी है वर्ल्ड के जीतने भी great businessman हैं वो सब अपने दिन भर के time में से कुछ वक्त social media और internet से दूर रहते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो हर time internet पर लगे होते हैं आपकी life को control करना आपके हाथ में हैं दोस्तों खुद को virtual life में डूबने ना दे life में learning भी ज़रूरी है और सबसे पहले तो आपको अपने current moment को enjoy करना सीखना पड़ेगा बाकी सब उसके बाद unimportant task दूसरों को करने दे हर रोज आप खुद के लिए कुछ time निकालिए जिससे आप अपने दवारा perform किये जाने वाले task की value को increase कर सकते हैं दोस्तों खुज को technology का गुलाम नय बनने दे कोई आप से अभी communicate करना चाहता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसे आप अपना time दे करके अपने time को waste कर सकते हैं means of the communication के master बने दोस्तों slave नहीं technology हमारी life को बहतर और easier बनाने के लिए है हमें 24-7 बीजो और restless बनाने के लिए नहीं है दोस्तों ये चींज माइंड में रखे और अगर important है तो कोई न कोई आपको inform कर ही देगा और अगर नहीं है तो इसके पीछे आप अपना time waste ना करें और आगे इस book में ओतर हमें slice and dice the task के बारें बताते हैं दोस्तों एक बड़ा task है और आपको पता नहीं है कि सुरू कैसे करें slami method अपने बड़े से task को slami की तरह है छोटी छोटी pieces गंदर divide कर ले फिर एक एक करके आप हर piece को अपना पूरा effort डाल करके पूरा कर सकते हैं जैसे जैसे आप हर piece को finish करते रहेंगे आप अपने task को उतना ही जल्दी finish कर लेंगे दोस्तों और बड़े task complete करने का एक और method है जिसे Swiss cheese method बोलते हैं जैसे आप चीज में punch मार करके hole कर सकते हैं वैसे ही आप अपने task पर भी एक जोर का punch मारें इससे आपको पता चल जाएगा कि task को tackle करने के लिए आपको क्या करना चाहिए क्योंकि इसमें endorphine release होता है दोस्तों इसलिए task finish करना एक तरह से आपको high level की feeling दे सकता है दोस्तों और उसके बाद author दोस्तों में create large chunks of time के बारे में बताते हैं dogs कैसे जल्दी से अपना खाना finish कर लेते हैं दोस्तों क्योंकि पहले से वो खाने के large chunks कारते हैं और फिर उसे चबाने में और निगलने में time लगाते हैं अपनी time का सबसे बड़िया use करने के लिए आपको सबसे पहले efficiently अपने पूरे दिन का एक schedule बनाना पड़ेगा और दिन का एक specific time पूरी तरह से सिरफ अपने बड़े task के उपर focus करना पड़ेगा दोस्तों ध्यान रहे कि आपको चलते जाना है और एक minute भी waste नहीं करना है दोस्तों जब आप morning में यानि कि सुभा के time पर काम पर जाएं उसी time दिन भर की preparation कर लें हर रोज के time से थोड़ा पहले उठें घर की थोड़ी duties दूसरों को भी दें अपनी lifestyle ऐसी रखें जो कि एक successful इंसान की होती है और उसके बाद दोस्तों ओतर हमें sense of urgency develop करने के बारे में बताते हैं दोस्तों एक successful athlete दिन रात hard work करता है जैसे किसी championship में जाना हो वो एक दिन भी rest नहीं करता आप खुद को भी एक pro athlete मान करके चल सकते हैं अपने अंदर वो sense of urgency create कीजिए आपकी mind को ज्यादा से ज्यादा state of flow में जाने के लिए train कीजिए इसके लिए सबसे बढ़िया तरीका है दोस्तों क कि आप एक sense of urgency develop करें यानि एक तरह से आप अपने लिए imaginary deadline set कर लें और एक बार जब आप अपना task शुरू कर देंगे तो आप खुद बखुद आगे बढ़ते जाएंगे और इस तरह से सेम चीज़ करने में आपको कम effort फील होगा इसी भी तरह की interruptions से बचे खुद को एक ब दोस्तों ओधर में single hand every task के बारें बताते हैं एक शेर तब तक रहस नहीं करता जब तक कि वह अपना सिकार ना कर ले आपका अपना task को बीच में छोड़ करके उसे दोबारा सुरू करना यह सब आपका time waste है दोस्तों और कुछ नहीं एक बार जब आप task पर लग जाएं तो जब तक कि वह 100% पूरा नहीं हो जाएं खुद को discipline रखें ताकि आप job complete होने तक non stop काम करते रहें तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के conclusion के बारे में तो दोस्तों इस video summary में हमने productivity को बढ़ाने के लिए कई important factors के बारे में बताया जैसे कि हर दिन को पहले से ही plan क करें आप 80-20 principle का यूज कर सकते हैं दोस्तों हर काम के अदर ABCD method को यूज करें हर काम को urgent पे मिले खुद को motivate करें ताकि खुद से काम करवा सके और at the time A की task पर काम करें अगर आप इन सभी principles को अपने काम के दुरान यूज करेंगे तो आप अपने time को efficient तरीके से यूज कर सक सकते हैं और अपनी productivity को बढ़ा सकते हैं दोस्तों आज किस video summary में बस इतना ही उमीद करते हैं दोस्तों कि आपको यह video summary पसंद आई होगी अगर आप भी अपने दोस्तों के time को बचाना चाहते हैं तो आप इस video summary को अपने दोस्तों के साथ share कर सकते हैं like share and subscribe करके आप हमारे motivation को बढ़ा सकते हैं दोस्तों मिलते हैं हमारी नेश वीडियो में तब तक के लिए आप सभी खुस रहे हैं और खुसियां बाठते रहे हैं और ऐसी amazing books यह summary देखने के लिए subscribe कीजी हमारे